हेलो दोस्तों, मैं Prabha Pandey, Prabha's kitchen recipe में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं होममेड पान क्रश। तो ये देखिए कितना बढ़िया पान क्रश बना है। बनाने में बहुत ही आसान है, आप आराम से घर में इसको बना सकती हैं और देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। तो ये देखिए हम आपको पास से दिखाते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। तो चले बनाना शुरू करते हैं। अगर पसंद आए तो subscribe, comment, like, share ज़रूर करें। ये हमने 15 Pan Ke patte ले लिए हैं, इसको धुल करके हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है और एक छोटी कटोरी से शक्कर ले लिया है और ये हमने Pan essence लिया है। अगर आपके पास ना हो तो कोई ज़रूरी नहीं है, मत डालिएगा। और ये हमने green colour लिया है, ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। अब हम एक बाउल ले लेंगे और पान का ये जो ऊपर का हिस्सा है इसको हम तोड़ देंगे। और एक चाकू ले लेंगे और इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो ये हमने इसको छोटे टुकड़ों में काट लिया। अब इसी तरह से सारे पान को काट लेंगे। तो हमने सारे पान को काट लिया है छोटे टुकड़ों में। अब एक मिक्सी का जार ले लेंगे और इसमें इसको डाल करके और ये थोड़ा सा हम बचा के रखेंगे, इस क्रश में डालेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे हम पीस लेंगे। तो ये देखिए पान को हमने अच्छे से पीस लिया है। इसको हमें बहुत महीन नहीं पीसना है, हल्का मोटा ही पीसना है। अब गैस पर हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें हम जो पान पीस करके रखे हुए हैं इसको डाल देंगे और शक्कर डाल देंगे। दोनों को चलाते हुए हमें पकाना है। अभी हम गैस को तेज़ रख कर देंगे। जब ये उबलने लगेगा तो गैस को हम धीमी कर देंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा हो जाता है। तो ये देखिए क्रश हमारा उबलने लगा है। अब हम गैस को धीमी कर देंगे। बाज़ार में क्रश नहीं मिलता है, इसलिए हमने सोचा चलिए घर में बना के देखते हैं। और बहुत ही अच्छा क्रश बना हुआ है ये। आप इसको बना के रख सकती हैं, pura Sal ख़राब नहीं होगा ये।
अब ये धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे 2 से 3 बूंद Pan essence और अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा green colour और इसको भी अच्छे से मिला देंगे। तो देखिए क्रश हमारा करीब करीब तैयार हो गया है। अब इसमें हम ये जो पान के टुकड़े काट करके रखे हुए थे इसको डाल देंगे। ये टुकड़ा जब हमारे केक में पड़ेगा तो बहुत अच्छा लगेगा, इसीलिए हम इसको थोड़ा सा ऊपर से डाला है। तो ये देखिए क्रश हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए हम आपको दिखाते हैं चम्मच से। तो देखिए कितना सुंदर कलर आया है, बहुत ही सुंदर कलर आया है। ये देखिए अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। तो ये हमने एक बाउल ले लिया है। अब हम इसमें क्रश को निकाल लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमें क्रश को बनाना है। तो ये देखिए हम आपको अभी निकाल करके दिखाते हैं। तो देखिए कितना सुंदर कलर है और कितना अच्छा बना है। अब हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि Pan Crush हमें नहीं मिलता है। अब आप घर में बना के आराम से रखिए Pan Crush और जब इच्छा हो केक बनाइए या शेक बनाइए, आइसक्रीम बनाइए, सब बना सकती हैं इससे, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये देखिए कितना सुंदर कलर आया है, बहुत बढ़िया बना है। आप लोग ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए आप लोग एंजॉय करें और मेरे चैनल को subscribe, comment, like, share ज़रूर करें। Thank you, good day.